नमस्कार दोस्तो मैं रूपेश कुमार और आप देख रहे हैं हमारा industrial electrical channel बोल बूल बूल दोस्तो आज का वीडियो में मैं आपको समझाओंगा कि δीजी ब्रेकर कैसे क्लोज होता है दोस्तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको DG breaker closing circuit and tripping circuit के बारे में समझाया था लेकिन आज का वीडियो थोड़ा different है दोस्तो ये जो पैनल आप देख रहे हैं दोस्तो ये पैनल में Incomer के साथ साथ bus coupler भी लगा हुआ है और बीच में है DG Incomer तो जहां पर bus coupler रहता है capacitor breaker रहता है वहां पर DG कैसे close होता है उसका थोड़ा logic वाज हम समझेंगे तो वीडियो को आन तक जरूर देखे दोस्तो अगर आप हमारा चानल में नया हो तो चानल को सब्सक्राइब कर दीजे हमारा वीडियो को लाइक करें वीडियो को सेयर करें सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकोन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं आगे जितना सारा वीडियो लाओ सारे वीडियो आप तो पहुंच जाए जैसा कि आप देख रहें दोस्तो ये प्यानल में बस कपलर भी है दो इनकमर है और एक डिजी का इनकमर है यानि एक सेक्षन पे हमने डिजी को रखा है यानि उसी सेक्षन में कुछ इंपोर्णाट ड्राइब होगा इसलिए जो ड्राइब हमेशा चलता रहना चाहिए वो बंद हो जाएगा तो प्लांट के लिए नुक्सान है तो उसके लिए दोस्तों डिजी ब्रेकर एक लगया गया है जो कि जब डिजेल जेनरेटर ओन होगा यानि इनकमिंग पावर सप्लाई चला जाएगा जो आमारा ट्रांसफर्मर से जो सप्लाई आता है 415 वोल्ट अगर अगर आपने नहीं देखे हैं तो लास्ट वीडियो को जरूर देख लिजे उसी वीडियो में आपको बहुत सारा डिटेल्स मिल जाएगा आप कैसे डिजी ब्रेकर सर्किट को चेकिंग करेंगे आपको कैसे ड्रोइंग को स्टोडी करना है ट्रॉबल सूटिंग में आपको क्या क्या प्रोसिजर फोलो करना है मैं लास्ट वीडियो में पुरा डिटेल में समझाया हूँ तो आज का वीडियो में आपको समझाऊंगा एक पैनल में दो इंकमर है बीज में बसकपलर है और एक साइड में आपका डिजी इंकमर है तो वाला डिजी इंकमर कैसे क्लोज ह होता है और दोस्तों आपने देखा यह प्यानेल में कापासिटर da Rank को चार्ज करता है और जैसा कि आप जांते हैं जब आप Charles करते हैं तो स्बस्पेंव आप लोग कापासिटर को अप रखना पड़ता है अगर आप कापासिटर ब्यांक को चार्ज कर देंगे तो क्या होगा आपका DG ट्रीप हो जाएगा DG को ट्रीप करवा देगा कापासिटर ब्यांक तो उसकी वज़े से आपको कापासिटर को हमेशा ओप रखना है जब भी आप DJ supply को चार्ज करते हैं, तो आपका capacitor bank off condition में रहना चाहिए, अगर आप capacitor bank के बारे में समझना चाहता है, capacitor को कैसे चकिंग करते हैं, capacitor related अगर आपको कुछ doubt है, capacitor bank related अगर आपको कुछ doubt है, मैं capacitor के उपर भी बहुत सारा विडियो बना चुका हूँ, आप मेरा प्लेलिस्ट में जाएए, प्लेलिस्ट में आपको कापासिटर ब्याक रिलेटेड वीडियो मिल जाएगा एक फाइल बना है दोस्तों वहाँ पे कापासिटर रिलेटेड सारे वीडियो वहाँ पे मिल जाएगा कि कापासिटर को केसे चेकिंग करना है कापासिटर खराब हो गया है या कापासिटर सही है केसे आप चेकिंग करेंगे पुरा डीटेल में मैं वहाँ पे समझाया हूँ प्राक्टिकल वीडियो का माध्यम से अगर आपको अच्छा इलेक्ट्रिकल इंजिनियर प्राक्टिकल वीडियो ट्रॉबल सुटिंग वीडियो बनाता हूं दोस्तों क्योंकि आप जब इंडेस्ट्री में काम करते हैं आप ड्रॉइंग तो स्टॉडि कर लेते हैं लेकिन आपको ट्रॉबल सुटिंग प्रोसीजर आना चाहिए अगर एक फॉल्ड आया तो उसमें आपको सबसे पहले क्या चेकिंग करना है इसके बारे में मैं आपको समझाता हूं दोस्तों मेरा चैनल में ज्यादा तर ट्रॉबल सुटिंग वीडियो मिल जाता है जो की दूसरे चैनल में आपको नहीं मिलेगा इतना सारा टोपिक के उपर ट्रॉबल सुटिंग वीडियो नहीं मिलेगा दोस्तो प्रक्टिकाल वीडियो सिर्फ आपको इसी चानेल में मिलेगा तो दोस्तो जल्दी से जल्दी हमारा चानेल को सब्सक्राइब कर दिए और मैं जितना सारा वीडियो अभी तक अफ्लोड किया हूं दोस्तो सारे वीडियो को देखिए दोस्तो ये वीड देखने के बाद लास्ट वीडियो को एक बार आप जरूर देख लें तो चलिए दोस्तों समझते हैं डिजी ब्रेकर का क्लोजिक कंडिशन क्या होगा जहां पे बसकॉपलर है और कापासिटर ब्यांक भी है तो अगर आपका एरिया में आप जहां पे काम कर रहे हैं वहां पे डिजी ब्रेकर है लेकिन उसके साथ साथ बसकॉपलर है और कापासिटर ब्रेकर है तो उसी सिचुएशन में डिजी ब्रेकर का क्लोजिक कंडिशन क्या है नमबर वान चीजे दोस्तों सिलेक्टर स्विच अटो मोड में रहेगा तब ही आपका ये ब्रेकर अटो में क्लोज अगर ओटो मोड में नहीं है तो आपको मानवाली उसे क्लोज करना पड़ेगा और बाकी जितना पॉइंट से दोस्तो लास्ट वीडियो में सारे पॉइंट्स के बारे मैं आपको समझाया था जैसा कि नमबर टू पॉइंट इनकम और ब्रेकर में कुछ भी सप्लाई नहीं हो होगा बस कॉपलर ओफ कंडिशन में रहेगा यह पॉइंट मैंने यहां पे आड़ किया है लास्ट वीडियो में सारे पॉइंट सेम था लेकिन यहां पे जो 6 एंड 7 नमबर है दोस्तो इसी विडियो में मैं आड़ किया हूँ यानि बस कॉपलर यहां पे है और कापासिटर ब्यांक ब्रेकर भी यहां पे है तो यह दोनों का कंडिशन ओप रहना चाहिए कापासिटर ब्यांक वाला ब्रेकर ओप में रहेगा बस कॉपलर ब्रेकर ओभी ओप पोजिशन में रहेगा और बाकी सारे पॉइंट सेम है लास्ट वीडियो जो लोग देखे हैं उन्हें कि अगर वह नहीं हुआ होगा तो आप डिजी को नहीं कर सकते हैं कि ऊचर्शन में रहेगा और डिजी ब्रेकर गर्वेगर स्प्रिंग चार्जिंग प्रोलीटij कॉभी नहीं होना चाहिए DRC ब्रेकर चैहिए और ब्रेकर का में स्प्रिंग क्यू of पोजिशन पर रहेगा अगर on रहेगा जैसे मैंने बोला कि कापासिटर ब्यांक अगर आप चार्ज कर देंगे तो डिजी सोर्स को ट्रिप करवा देगा जो आपका डिजी जेल जेनेरेटर चल रहा होगा उसको ट्रिप करवा देगा कापासिटर ब्यांक अगर आप on कर देंगे तो आशा करता हूं दोस्तो आज का वीडियो में आपको काफी कुछ सिखने को मिला होगा तो मेरे साथ अंतक ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद देखते रहिए हमारा इंडस्ट्रियाल इलेट्रिक्याल चानेल बोल बुल बुल मिलते हैं अगले वीडियो मे Namaskar